हेलो दोस्तों, virtuous चैनल में आपका स्वागत है। आरआरबी स्केल वन 2020 प्री का रिजल्ट आ चुका है और जो रिजल्ट आया उसमें जो आप लोगों के कमेंट्स मिले हैं उसमें काफ़ी कमेंट्स में ये था कि क्या जिस तरीके से राजस्थान और गुजरात का CUTOFF जैसी उम्मीद है, भाई बहुत बच्चे ऐसे हैं जिन जो बहुत अच्छे बच्चे हैं, रेगुलर चैनल से जुड़े हुए हैं और जिनके कट जो अटेम्प्ट्स थे उसके अकॉर्डिंग उनका क्लियर होना चाहिए था, नहीं हो पाया। इसका मतलब बैंक ऑफ बड़ौदा ने वैकेंसीज को जो बैन करने के लिए आईबीपीएस को कहा था वो उन्होंने एडमिट किया है, ऐसा लगता है। तो अब जो कमेंट्स आप लोगों के मिल रहे हैं वो मिल रहे हैं ऑफिस असिस्टेंट को लेके कि अगर ये हुआ है इसका मतलब ऑफिस असिस्टेंट का CUTOFF भी पर्टिकुलर इन स्टेट्स के लिए ज़्यादा रहेगा क्या? तो पॉसिबिलिटी आज के दिन तो देखो इसी की लग रही है कि ये ज़्यादा रहेगा। और स्पेसिफिकली कहाँ इसका असर पड़ा है अगर आप देखें बैंक ऑफ बड़ौदा की वैकेंसीज का, तो सबसे ज़्यादा पड़ा है गुजरात पे। गुजरात की आप अगर टोटल वैकेंसीज देखें और बैंक ऑफ बड़ौदा से रिलेटेड जो आपके बैंक हैं उनकी वैकेंसीज देखें तो टोटल वैकेंसीज आपके इसकी ऑफिस असिस्टेंट की गुजरात में थी 247 और आउट ऑफ 247 202 दो बैंक हैं आई थिंक वहाँ, तो एक ये जो बड़ौदा ग्रामीण बैंक वहाँ का है उसमें 202 है, तो बची कितनी 45 वैकेंसी। तो ऑब्वियस है प्रॉब्लम यहाँ अराइज होगी जैसी संभावना लग रही है, ऐसी संभावना है। अगर नहीं हो तो ये अपने लिए बोनस है। और राजस्थान का अगर आप देखें तो राजस्थान में जो टोटल वैकेंसीज थी वो थी 323 और इसमें से 210 वैकेंसी बड़ौदा ग्रामीण बैंक की। तो यहाँ भी देखिए 323 की जगह कितना 113, यहाँ भी बड़ा रिडक्शन, बड़ा रिडक्शन। देन अगर यूपी का देखें, यूपी में रिडक्शन है, वन थर्ड रिड्यूस होगी, लेकिन वहाँ वॉल्यूम बढ़ा था, वहाँ वॉल्यूम बढ़ा था साढ़े अठारह सौ के अगेंस्ट छः सौ चौहत्तर वैकेंसीज ग्रामीण ये जो बैंक ऑफ बड़ौदा से रिलेटेड जो ग्रामीण बैंक है उसकी है, बट वहाँ दूसरे बैंक्स में भी है, इसलिए यहाँ इतना असर नहीं पड़ेगा। जैसा कि आपने स्केल वन में भी देखा, स्केल वन में यूपी से खूब बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, कम अटेम्प्ट्स में भी सेलेक्ट हुए हैं, बट गुजरात और राजस्थान में के से जिन बच्चों ने एग्जाम दिया और जिनका अच्छा अटेम्प्ट था और जो शोर शॉट लग रहे थे कि प्री क्रैक करेंगे वो नहीं कर पाए, इसका मतलब यहाँ बड़ा रिडक्शन जैसा वो चल रहा था बैंक ऑफ बड़ौदा का वो मेच्योर हुआ और वो रिडक्शन हुआ है, ऐसा लग रहा है। तो ओबियस है जब पीओ में हुआ है तो क्लर्क में भी होगा। तो संभावना आज के दिन तो यही है कि इन दोनों स्टेट्स में गुजरात और राजस्थान में CUTOFF ज़्यादा रहेगी, ऐसी संभावना आज के दिन है। अगर नहीं हो तो ये अपने लिए बोनस है, लेकिन इसके लिए मेंटली प्रिपेयर रही और इसको एक बुरा सपना मान के भूल जाइए, क्योंकि ये आप लोगों की गलती नहीं है। भाई किसी बच्चे ने आज एक, हर बच्चा चांस लेता है, अगर एक पंजाब के बच्चे ने गुजरात से फॉर्म फिल किया है, राइट, एक वॉल्यूम देख के, तो उसकी गलती नहीं है, गलती बैंक ऑफ बड़ौदा की है। बैंक ऑफ बड़ौदा को टाइमली इंटीमेट इस चीज़ को करना चाहिए था, फॉर्म फिलिंग से बिफोर करना चाहिए था कि ये जो वैकेंसीज आपने, जो इंडेंट आपने भेजा है, ये वैकेंसीज आप इसको सीज कीजिए, तो बच्चे जाते ही नहीं वहाँ। तो आप लोगों की गलती नहीं है, बट इसको एक बुरा सपना मान के भूल जाइए और आप अपनी दूसरी एग्जाम्स पे, भाई अगर आप क्रैक कर जाएं ये बोनस आपके लिए, नहीं करें तो नहीं किया, बट जो दूसरी एग्जाम्स है उन पे आप अपना फोकस, मेंस की जो दूसरी आपने IBPS clerk PO भी दिया होगा, एसबीआई पीओ भी दिया होगा, आईपीएस पीओ भी दिया होगा, आप उनके मेंस की प्रिपरेशन पे फोकस कीजिए, इधर उधर बिल्कुल भी मत देखिएगा। क्योंकि इसमें आप देखिए अपने चैनल पे भी क्वांट और रीजनिंग की रेगुलर क्लासेस चल रही है, तो जो भी बच्चे मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप कुछ सेशन जरूर लेके दें, दो तीन सेशन एक बार अटेंड करके देख लीजिए, फिर आपको अच्छा लगे कंटिन्यू कीजिए, नहीं लगे तो डिसकंटिन्यू कर लीजिए। क्वांट की जो क्लास है मेंस की वो आपके चल रही है eight thirty P M, eight thirty P M और रीजनिंग की चल रही है इलेवन थर्टी ए एम। ये दुरुस्त कर लेते हैं, ये मैं ले रहा हूँ, और ये करीब करीब डेढ़ से दो घंटे की क्लासेज हो रही है, one and half to two hours, right. अच्छा कंटेंट है, दो तीन क्लासेज जरूर लीजिए। और आपका अगर इस सेशन में कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो इस सेशन में किसी भी प्री में क्रैक नहीं कर पाएंगे, तो भी इन प्रिपरेशन का आपको नुकसान नहीं होने वाला है। आप ये मान के चलिए कि आप आने वाले अपकमिंग किसी न किसी प्री में आप क्रैक हो जाएंगे, और ये मान के ही आप हाफ हार्टेड नहीं, पूरे मन से प्रिपरेशन कीजिए, क्योंकि ये व्यस्त नहीं जानी है, ये आपके काम आनी है। और जब तक आप पूरे मन से ये नहीं मानेंगे हाँ मैं कोई कोई एग्जाम क्रैक कर लूंगा, आप उस, उतने, उसके साथ ग्रेविटी के साथ प्रिपरेशन नहीं कर पाएंगे। तो ये मान के आप प्रिपरेशन कीजिए, आपकी कहीं भी ये व्यस्त नहीं जाने वाला। चलिए आज के सेशन में इतना ही। That's all for today session. Have a great day.